नमस्कार, गुड मॉर्निंग, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का Study with Gyan Prakash के मॉर्निंग न्यूज़ सेशन में। दोस्तों, आज है 25 जनवरी और 25 जनवरी को प्रतिवर्ष राष्ट्रीय मतदाता दिवस यानी कि नेशनल वोटर्स डे के रूप में भी सेलिब्रेट किया जाता है, क्योंकि इसी दिन 25 जनवरी सन 1950 ईस्वी को भारत निर्वाचन आयोग का गठन किया गया था। तो आप सभी लोगों को नेशनल वोटर्स डे की ढेर सारी बधाई और शुभकामनाएँ। दोस्तों, शुरू करते हैं आज की मॉर्निंग न्यूज। और उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में न्यूनतम अर्हता अंक जो कि निर्धारित किया गया था सरकार के द्वारा 90 और सत्तानवे, उसको शिक्षा मित्र टीम के द्वारा चैलेंज किया गया था। सिंगल बेंच के द्वारा आदेश ये आया था कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ की कट ऑफ पर ही उनहत्तर हज़ार की भर्ती भी की जाए और इस बात को डबल बेंच में चैलेंज किया गया है। पिछली सुनवाई पर और सितंबर के महीने में भी उसके पूर्व जो महाधिवक्ता हैं वो कोर्ट में मौजूद रहे और उन्होंने वजहें बताई थी कि क्यों ये भर्ती 90 और सत्तानवे पर कराने के लिए सरकार प्रयास कर रही है। और इनका जो पिछला वाला न्यूज़ 18 पर इंटरव्यू था वो भी मैंने आप लोगों को दिखाया था, जिसमें महाधिवक्ता ने ये कहा था कि 90 और सत्तानवे पर ही उन्हें पर्याप्त संख्या में अभ्यर्थी मिल रहे हैं, तो कट ऑफ को नीचे ले आने की कोई आवश्यकता प्रतीत नहीं होती है। फिलहाल अब इस पर जो फाइनल हियरिंग होनी है वो 28 जनवरी को नियत की गई है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि विशेष अपीलों पर फाइनल सुनवाई 28 जनवरी को नियत है। और दोस्तों, न्यायमूर्ति पंकज कुमार जायसवाल और न्यायमूर्ति नरेंद्र कुमार जौहरी की खंडपीठ ने यह आदेश दिया है। इस मामले में कोर्ट के समक्ष राज्य सरकार की तरफ से महाधिवक्ता राघवेंद्र सिंह ने गत 24 सितंबर को सरकार का पक्ष रखा था और पिछली सुनवाई पर भी मौजूद रहे थे कोर्ट में। और अब फिलहाल 28 जनवरी पर सभी की नजरें हैं, क्योंकि फाइनल हियरिंग की बात यहाँ पर कही जा रही है। 2013 में एक भर्ती आई थी विज्ञान और गणित शिक्षकों के लिए जूनियर हाई स्कूल में, और उसमें कई चरणों के चक, कई कई चक्र का जो है काउंसलिंग हुआ, कई काउंसलिंग हुई और उसके बावजूद भी अभी भी बहुत सारे पद ऐसे हैं जो कि रिक्त हैं। कारण ये होता था कि अलग-अलग ज़िलों में जो काउंसलिंग होती थी वो एक ही डेट पर होती थी और उसमें ये होता था कि एक अभ्यर्थी मान लीजिए कई ज़िलों में सेलेक्ट होता था तो वो एक ही ज़िले में पहुंच पाता था और अन्य ज़िलों में जो पद होते थे उनको फिर से खाली घोषित नहीं किया गया। तो यहाँ पर एक याचिका डाली गई थी सुप्रीम कोर्ट में और ये कहा गया था कि जितने भी पद रिक्त हैं उन रिक्त पदों को भर दिया जाए। तो इसके लिए अब एक आदेश जारी किया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि कितने पद कुल रिक्त हैं और इस रिक्त पदों की सूचना अब सरकार को उपलब्ध करानी है सुप्रीम कोर्ट में। तो उनतीस हज़ार तीन सौ चौंतीस विज्ञान गणित के सहायक अध्यापकों की नियुक्ति से संबंधित मामले में बेसिक शिक्षा परिषद की सचिव रूबी सिंह ने जरूरी सूचनाएँ उपलब्ध कराने के लिए सभी जिला के जितने बीएसए हैं उनको निर्देशित किया है और दोबारा पत्र जारी किया है। पहले ये सूचना जो थी वो 8 जनवरी तक मतलब मांगी गई थी, लेकिन सूचनाएँ मिल नहीं पाई थी। तो अब ये सूचनाएँ जो होंगी वो 27 जनवरी तक अनिवार्य रूप से मांगी गई हैं। विज्ञान और गणित के शिक्षकों को न दे नोटिस। बात यहाँ पर यह हो रही कि बहुत सारे ऐसे विज्ञान और गणित में चयनित शिक्षक हैं जो शिक्षक मतलब कि स्नातक के दौरान ना तो विज्ञान पढ़े हैं और ना ही गणित पढ़े हैं, तो इनकी जांच की जा रही है। और ऐसे अभ्यर्थी जो योग्यता को धारित नहीं करते हैं उनको फिलहाल जो है पदमुक्त किया जा सकता है, बर्खास्त किया जा सकता है। लेकिन इसके लिए सरकार ने यह कहा है कि अध्यापकों को कोई नोटिस न दी जाए, उनका रिकॉर्ड चेक किया जाए और भर्ती प्रक्रिया में चयनित जितने भी अभ्यर्थी हैं उन्होंने जो अभिलेख जमा करवाए हैं उसके आधार पर सूचना प्रदान की जाए कि स्नातक के दौरान उनका जो है विज्ञान या गणित उन्होंने पढ़ा है या नहीं पढ़ा है। 16 जुलाई 2019 को सुप्रीम कोर्ट ने स्नातक स्तरीय उपाधि में गणित विज्ञान विषय की जांच तीन महीने में पूरी करने का आदेश दिया था। बीएसए को रिपोर्ट देनी थी कि किन शिक्षकों ने स्नातक स्तर पर विज्ञान या गणित विषय के रूप में पढ़ा है। 8 जनवरी तक सूचना भेजनी थी, पर सूचना अभी नहीं मिली है। और बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो कि उनहत्तर हज़ार सॉरी बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस दो हज़ार ग्यारह की शिक्षक भर्ती में और कुछ लोग उनतीस हज़ार तीन सौ चौंतीस विज्ञान गणित शिक्षक भर्ती में फर्जी तरीके से उन्होंने नौकरी हासिल कर ली थी। अब इसकी जांच हो रही है तो ऐसे लोग जो हैं वो नौकरी छोड़ छोड़ के भाग रहे हैं। लगभग लगभग हर जिले में ऐसे फर्जी शिक्षक हैं जो जांच के डर से नौकरी छोड़कर भाग रहे हैं। और यहाँ पर एसटीएफ जो बनाई गई है उसने ऐसे अभ्यर्थियों का ब्यौरा तलब किया है जिन्होंने सहायक अध्यापकों से अपना पैन नंबर दोबारा से बदला है, उनकी सूची मांगी गई है एसटीएफ के द्वारा। ऐसे सहायक अध्यापकों की जिलावार सूची भी बनाई जाए जिन्होंने शैक्षिक प्रमाण पत्रों की द्वितीय प्रति जमा करके नौकरी प्राप्त की है। और जितने भी अध्यापक सेवारत हैं उनके मूल, मूल निवास के पते पर जांच कराकर सुनिश्चित किया जाए कि जो शिक्षक सेवारत हैं वो वास्तविक हैं या फर्जी। जिला कोषा जिला कोषागार से सभी बेसिक शिक्षकों के वेतन की सूची प्राप्त कर जांच करें कि लोग पढ़ा रहे हैं वो चयनित शिक्षक हैं या उनका नाम चयनित वर्ष की मेरिट लिस्ट में था या नहीं था। तो इस प्रकार से अब जांच की जा रही है और बड़ी संख्या में ऐसे ये फर्जी शिक्षक अपनी नौकरी छोड़ छोड़ के भाग रहे हैं। तो ऐसे लोगों को मतलब ऐसे लोगों की जांच की जाएगी और इन पर मामला जो होगा वो दर्ज कराया जाएगा। एसटीएफ ने अपनी रिपोर्ट में आशंका जताई है कि कमोबेश हर जिले में शिक्षकों की डुप्लीकेट अंक तालिका और प्रमाण पत्र, फर्जी अंक तालिका, फर्जी दिव्यांग प्रमाण पत्र के आधार पर सहायक अध्यापकों की नौकरी जो है वो बहुत सारे लोगों ने हासिल कर ली है। आपने देखा होगा कि बहुत कम लोग ऐसे थे जब रिजल्ट जारी हुआ था तो ये लग रहा था कि बहुत कम लोग हैं और जितनी भी लोग लगभग 110 तक हैं सबको नौकरी मिल जाएगी, लेकिन फिर मेरिट जो थी वो 117 के नीचे आई ही नहीं। तो यह एक बहुत बड़ी विडंबना है। वैसे भी बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस की जो शिक्षक भर्ती थी उसमें लगभग 6000 पद रिक्त रहते हुए ही ये जो भर्ती थी वो क्लोज कर दी गई थी। और दोस्तों यहाँ पर 2013 में टीजीटी और पीजीटी का जो विज्ञापन जारी हुआ था तो उसमें कुल हिंदी के 909 पद थे और जब भर्ती की गई तो 721 पद थे, यानी कि पदों की संख्या जो थी वो घटा दी गई थी। तो इस निर्णय के खिलाफ दाखिल याचिका में एकल न्यायपीठ में पदों की संख्या घटाए जाने को गलत करार दिया गया है और विज्ञापित पदों के सापेक्ष ही नियुक्ति करने का आदेश दिया गया है। एकल पीठ के आदेश को खंडपीठ में चुनौती दी गई है। खंडपीठ ने अपील खारिज करते हुए एकल पीठ के निर्णय को सही ठहराया है। यानी कि यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि जो पद हैं उनकी संख्या को घटाना गलत है और ऐसे अभ्यर्थियों को नियुक्ति का आदेश भी दिया गया है। मामला ये जो था टीजीटी 2013 से संबंधित है। एलटी ग्रेड के दो विषयों की हुई चयन संस्तुति। खबर ये निकल के आ रही कि वाणिज्य और संगीत, हालाँकि कुल पंद्रह में से तेरह विषयों का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो हो चुका है, लेकिन उनमें से वाणिज्य और संगीत, हालाँकि दोनों विषयों में अभ्यर्थी काफ़ी कम है, तो इनको जो है चयनित करने के लिए यानी कि इनकी नियुक्ति के लिए आदेश जारी कर दिया गया है और जल्दी इन दो विषयों के जो अभ्यर्थी हैं उनकी जो फाइल है वो माध्यमिक शिक्षा निदेशालय को भेज दी गई है और उस पर आयोग की संस्तुति भी लग गई है। और बाकी के जो ग्यारह विषय हैं उनके चयन की संस्तुति की भेजने की प्रक्रिया भी चल रही है और अभी मिला जुला कर सामाजिक विज्ञान और हिंदी के परिणाम के लिए अभ्यर्थी लगातार प्रयासरत हैं और अभी इसका परिणाम जारी नहीं हुआ है। उत्तर प्रदेश में टीजीटी और पीजीटी के तथाकथित चालीस हज़ार, हालाँकि भर्ती जो होगी चालीस हज़ार पे तो नहीं होगी, लेकिन फिर भी चालीस हज़ार पद और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को आगे बढ़ाने के लिए प्रयागराज में अभ्यर्थी लगातार जो है धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। उनकी मांग है कि जो भी पद खाली हैं उस पर बहुत जल्दी विज्ञापन जारी किया जाए और इस भर्ती प्रक्रिया को तेजी से आगे बढ़ाया जाए। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की दो बड़ी परीक्षाओं के परिणाम बहुत जल्द जारी हो सकते हैं। इनमें पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2019 का परिणाम भी जल्दी आ सकता है। जब ये विज्ञापन जारी हुआ था पीसीएस 2019 का, तो उसमें कुल पद 308 थे, लेकिन हाल ही में उसमें एक सौ पचासी नए पद जोड़े गए हैं और अब कुल चार सौ चौरानवे पदों पर प्रारंभिक परीक्षा का जो परिणाम होगा वो जारी होगा और उनतीस जनवरी के बाद आर ओ ए आर ओ दो हज़ार सत्रह का परिणाम भी आ सकता है। और दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि 2016 समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी की जो प्रारंभिक परीक्षा थी वो निरस्त कर दी गई है और इसकी पुनः परीक्षा अब तीन मई को होनी है। और जितने भी लोग सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा यानी कि सुपर टेट की तैयारी कर रहे हैं तो वो लोग भी करंट अफेयर्स को देखते रहें, क्योंकि करंट अफेयर्स का भी पोर्शन इसमें शामिल रहता है। लगातार आप लोगों को मॉक टेस्ट अवेलेबल करवाए जा रहे हैं, जिसको आप सभी लोग एंजॉय करते रहें, देखते रहें, धीरे धीरे ही सही अपनी मंजिल की ओर आप लोग बढ़ते रहें। और जीएस का जो पेपर होगा खंड शिक्षा अधिकारी यूपीपीसीएस 2020 और आर ओ आर ओ दो हज़ार सोलह की प्रारंभिक परीक्षा जो कि तीन मई दो हज़ार बीस को होनी है, तो सबके लिए कंबाइंड रूप से मॉडल टेस्ट पेपर आप लोगों को प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं चैनल पर। तो एक भी टेस्ट आप लोगों का छूटना नहीं चाहिए, क्योंकि कहते हैं कि धीरे धीरे ही सही मंजिल की ओर जो लोग बढ़ते रहते हैं वो लोग अपनी मंजिल तक जरूर पहुँचते हैं। कछुआ और खरगोश की कहानी कहाँ तक सत्य है ये तो कोई नहीं जानता, लेकिन ये कहानी मोरल के रूप में सबको सुनाई जाती है और इसका यही अर्थ होता है कि हम अपनी मंजिल की ओर अगर लगातार प्रयासरत रहे तो हम विजयी जरूर होंगे, चाहे भले ही हमारे अंदर प्रतिभा औरों की अपेक्षा थोड़ी सी कम ही क्यों ना हो, उस परिश्रम की बदौलत हम अपनी प्रतिभा की इस कमी को पूरा कर सकते हैं। Thank you so much for watching the video. दोस्तों मिलेंगे हम आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए मैं आज्ञा दीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद।